अटल जी का कद इतना बड़ा है, उनके जाने और ना जाने से फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन दो नेताओं का नाम मैं जरूर इसलिए उल्लेख किया हूं कि एक कांग्रेस के श्री राहुल गांधी जी और समाजवादी पार्टी के श्री अखिलेश यादव जी, इन्होंने तो ट्वीट करके भी जो छोटी-छोटी बातों को दिन भर ट्विटर पे ट्वीट करते रहते हैं, याद करने का काम नहीं किया है।
नमस्कार, मैं प्रियंका, आप देख रहे हैं online news india. केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी के बाद UP deputy CM Keshav Prasad Maurya ने राहुल गांधी को लेकर फैलाई फेक न्यूज, तो अब भयंकर बेइज्जत हो रहे हैं। जैसा कि राहुल गांधी भाजपाइयों के लिए ट्रेंडिंग टॉपिक हैं, वो क्या करते हैं, कहाँ जाते हैं, क्या पहनते हैं, क्या खाते हैं, इस पर सबकी पूरी नजर है। लेकिन इतनी नजर होने के बावजूद जब राहुल गांधी को बदनाम करने के लिए कुछ मिल नहीं रहा तो फेक न्यूज का सहारा लिया जा रहा है। आपको स्मृति ईरानी का वो बयान तो याद ही होगा जिसमें जब भारत जोड़ो यात्रा कन्याकुमारी से शुरू होती है तब स्मृति ईरानी मंच से दहाड़ते हुए कहती हैं कि अगर कन्याकुमारी से भारत जोड़ो यात्रा शुरू की थी तो स्वामी विवेकानंद को भी याद कर लिया होता, उनको भी श्रद्धांजलि दे दी होती राहुल गांधी ने। इसके बाद इनका ये दावा झूठा निकला और कांग्रेस वालों ने स्मृति ईरानी की बखिया उधेड़ कर रख दी। लगातार वीडियो शेयर किए गए कि राहुल गांधी को स्वामी विवेकानंद याद है, लेकिन शायद आपको सच बोलना याद नहीं है। स्मृति ईरानी की भयंकर फजीहत हुई, भयंकर बेइज्जती हुई, वीडियो सोशल मीडिया पर लगातार वायरल हुआ, लेकिन इन सब के बावजूद, इतनी फजीहत होने के बावजूद शायद भाजपाइयों को अभी तक शर्म नहीं आती है। इसलिए स्मृति ईरानी जैसी सेम गलती उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने दोहराई है। जी हाँ, क्या कहना है केशव प्रसाद मौर्य का और कैसे खुल गई है पोल, कैसे कांग्रेसी ने, कांग्रेस ने लगातार वीडियो को शेयर करके इनकी पोल खोल दी है, वो आपको बताएंगे। लेकिन पहले आपको केशव प्रसाद मौर्य का बयान सुनाते हैं। खबर देखिएगा जी उत्तर प्रदेश उत्तराखंड की। इसमें लिखा हुआ है कि डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य का हमला, अखिलेश और राहुल पर साधा निशाना, इन्होंने अटल जी के लिए एक ट्वीट नहीं किया, दोनों में से किसी ने भी श्रद्धांजलि नहीं दी, बीजेपी ने नेताजी को अंतिम विदाई दी थी, इनके और हमारे संस्कारों में यही अंतर है। तो बीजेपी हमेशा संस्कारों की बात करती है, आप जानते हैं कितने संस्कार हैं, क्या संस्कार हैं, इसकी पोल पट्टी खोलेंगे। लेकिन एक लाइन को आप दोबारा फिर से सुनिए। जो केशव प्रसाद मौर्य हैं उनका कहना है कि दोनों में से किसी ने भी श्रद्धांजलि नहीं दी। किसने नहीं दी? राहुल गांधी ने और अखिलेश यादव ने जो अटल बिहारी वाजपेयी हैं उनको श्रद्धांजलि नहीं दी। तो अब आपको एक वीडियो दिखाते हैं। वीडियो आप देखिए, सोशल मीडिया पर लगातार कांग्रेस की तरफ से शेयर किया गया है और केशव प्रसाद मौर्य को आईना दिखाया गया है। क्या कुछ कर रहे हैं राहुल गांधी वीडियो में, पहले वीडियो देखिए, फिर अखिलेश यादव की तरफ से क्या बयान निकलकर सामने आया है वो भी बताते हैं।
और आज तस्वीरें आप देख रहे हैं, राहुल गांधी इस वक्त सदैव अटल पर पहुँचे हैं, पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी को श्रद्धांजलि देने के लिए। इसके पहले पंडित जवाहरलाल नेहरू को भी श्रद्धांजलि दी राहुल गांधी ने, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को भी श्रद्धांजलि दी और अब पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के समाधि स्थल पर पहुँचे हैं।
पर पहुँचे। हालाँकि अगर हम।
तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं, ये आज की तस्वीरें हैं, 26 दिसंबर की तस्वीरें हैं। राहुल गांधी पहुँचे हुए हैं अटल बिहारी वाजपेयी को श्रद्धांजलि देने के लिए। इन्हीं तस्वीरों को शेयर करते हुए यूथ कांग्रेस अध्यक्ष श्रीनिवास बीवी लिखते हैं कि सदैव अटल स्मारक पहुंचकर पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी को श्रद्धा सुमन अर्पित करते श्री राहुल गांधी जी। तो आपको तस्वीरों में साफ-साफ राहुल गांधी दिखाई दे रहे हैं कि वो अटल बिहारी वाजपेयी को श्रद्धांजलि अर्पित कर रहे हैं। लेकिन इसके बावजूद उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम को चिंता इस बात की सता रही है कि राहुल गांधी ने श्रद्धांजलि दी है कि नहीं दी है। आपको बता दें कि सिर्फ वीडियो ही नहीं निकलकर सामने आए हैं, बल्कि ट्वीट भी किया गया था। जो राहुल गांधी का पूरा कार्यक्रम है उसको कांग्रेस की तरफ से ट्वीट भी किया गया था। आप कांग्रेस का ट्वीट देखिएगा, इसमें लिखा भी हुआ है कि आज राहुल गांधी जी दिल्ली में देश के विभिन्न महापुरुषों की समाधियों पर श्रद्धा सुमन अर्पित करेंगे। इसमें साढ़े सात बजे से लेकर साढ़े आठ बजे तक का कार्यक्रम लिखा हुआ है। वीरभूमि जाएँगे, शक्ति स्थल जाएँगे, शांतिवन जाएँगे, राजघाट जाएँगे। साफ-साफ लिखा हुआ है कि विजय घाट पर लाल बहादुर शास्त्री को श्रद्धांजलि देंगे और उसी के साथ-साथ अटल में अटल बिहारी वाजपेयी को भी, सदैव अटल जो है वहां पर जाकर अटल बिहारी वाजपेयी को भी श्रद्धांजलि देंगे। लेकिन इसके बावजूद आप देख सकते हैं कि बीजेपी की तरफ से किस तरीके से लगातार प्रोपेगेंडा और झूठ फैलाया जा रहा है। गौर करने वाली बात यहाँ पर यह है कि ये करने वाले कोई छुट भैया नेता नहीं, बल्कि अंधभक्तों की टेली टोली नहीं, बल्कि केंद्रीय मंत्री समेत उप मुख्यमंत्री है। अब आप देख सकते हैं कि जिन संस्कारों की ये बात करते हैं उन संस्कारों की पोल पट्टी कैसे खुलते हुए दिखाई दे रही है। आपको बता दें कि सिर्फ राहुल गांधी की तरफ से नहीं बल्कि अखिलेश यादव की तरफ से भी इसका बयान, इसका जवाब सामने आया है। आपको दिखाती हूँ, समाजवादी पार्टी मीडिया सेल की तरफ से इसी खबर को रीट्वीट करते हुए लिखा गया है कि सुनो केशव प्रसाद मौर्य, तुम भाजपाई श्रद्धे नेताजी के प्रति शोक श्रद्धांजलि नहीं सियासती श्रद्धांजलि दे रहे थे। मैनपुरी में उपचुनाव के दौरान तुम भाजपाइयों की बयानबाजी बेहद शर्मनाक थी। तुम्हारी भावनाएँ और आडंबर अब जनता समझती है। मैनपुरी की जनता ने भाजपा को करारा जवाब दे दिया है। तो यहाँ पर सिर्फ करारा जवाब की अगर बात हुई है तो मैनपुरी की क्यों बात करें, बात यहाँ पर सिराथू सीट की भी कर लेते हैं, जो कि 2022 में केशव प्रसाद मौर्य हार गए।
उत्तर प्रदेश के 2022 के चुनाव में अपनी सीट तक नहीं बचा पाए उप मुख्यमंत्री साहब और बात संस्कारों की करते हैं। अपनी सीट हारने के बावजूद फिर से उप मुख्यमंत्री बनकर कुर्सी पर बैठे हुए हैं और बात संस्कारों की करते हैं। दूसरों को आईना दिखाने चलते हैं, लेकिन खुद के गिरेबां में झांक कर देखा नहीं जाता। आप देख सकते हैं कि कैसे राहुल गांधी भाजपाइयों के लिए गले की फांस बनते जा रहे हैं कि ये लोग लगातार अपनी फजीहत और बेइज्जती कराने के लिए तैयार खड़े हुए हैं। हर बार इनकी पोल पट्टी खुल जाती है, लेकिन फिर भी ये लोग अपनी हरकतों से बाज नहीं आते हैं। 2014 के पहले इसी तरह का कथित फेक एजेंडा सेट किया गया। अच्छे दिनों के नाम पर आप जानते हैं कि कैसे पूरा का पूरा प्रचार तंत्र फैलाया गया, उसके बाद कैसे सरकार बनी और अब क्या कुछ हो रहा है आप बेहतर समझते हैं। बेरोजगारी से लेकर महंगाई इतनी ज़्यादा है, इस पर तो बात की नहीं जाती, लेकिन हाँ, झूठ बोलने में और प्रोपेगेंडा चलाने में, फेक न्यूज़ चलाने में ये लोग सारे के सारे कितने आगे रहते हैं, आप इन खबरों से अंदाज़ा लगा सकते हैं। एक गलती पर एक बार फजीहत हो जाती है, उस पर भी इनको शर्म नहीं आती है, दोबारा से सेम गलती को रिपीट करते हैं और क्या कुछ करते हैं राहुल गांधी को सिर्फ और सिर्फ टारगेट करने के लिए, इस खबर से अंदाजा आप लगा सकते हैं। इस पूरी खबर पर आपका क्या कहना है कि जैसे राहुल गांधी को ये लोग टारगेट करने के लिए किस हद तक गिर गए हैं, उस पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइबर बटन दबाएं, बेल आइकन दबाएं ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।